Hi friends, welcome to the desk, Deva English Spoken Class. Friends, today we'll learn about the use of as well as and and with. आज हम as well as, with और and का फ़र्क समझेंगे। As well as and and ये conjuction है, with preposition है। बट किस तरह से ये तीनों word as well as, and और with एक दूसरे से अलग हैं और इनका सेंटेंसेस में कैसे इस्तेमाल होता है ये आज हम सीखेंगे। Okay friends, so let's start the class of the day. As well as का मतलब होता है साथ ही साथ। जैसे हम बोलते हैं कि तुम एक क्रिकेटर हो और साथ ही साथ फुटबॉलर भी हो, मीन्स फुटबॉल भी खेलते हो। कहने का मतलब ये हुआ कि तुम क्रिकेटर भी हो और फुटबॉलर भी हो। ओके फ्रेंड्स, तो इसको हम अगर एज वेल एज के साथ बनाएंगे तो ऐसे बनाएंगे, you are a cricketer as well as a footballer. Okay friends, वह तेज है और साथ ही साथ मजबूत भी है। He is intelligent as well as strong. Okay friends, इस तरह के सेंटेंसेस में हम इस्तेमाल करते हैं जब एक ही आदमी की दो गुणों के बारे में बताया जाता है कि वो ये भी है और वो भी है, साथ ही साथ का इस्तेमाल हो जब सेंटेंस में, तब हम एज वेल एज का इस्तेमाल करते हैं। ओके फ्रेंड्स, जैसे वह एक टीचर है साथ ही साथ एक गायक भी है। He is a teacher as well as a singer. Okay friends, लेकिन फ्रेंड्स जब भी हम एज वेल एज का इस्तेमाल दो सब्जेक्ट के लिए करते हैं, दो अलग-अलग सब्जेक्ट की बात की जा रही हो सेंटेंस में, और जब दो सब्जेक्ट की बात की जा रही हो सेंटेंस में और वहाँ पर एज वेल एज का इस्तेमाल हो रहा हो, तो जो हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल है वो सेंटेंस में आने वाले जो पहला सब्जेक्ट है उसके अनुसार हम हेल्पिंग वर्ब या वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, न कि दूसरा सब्जेक्ट। जैसे तुम और साथ ही साथ तुम्हारा भाई अच्छे हो, you as well as your brother are good. यहाँ पर हम यू के अनुसार हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करेंगे, न कि तुम्हारा भाई के हिसाब से। ओके फ्रेंड्स, जब भी जब भी सेंटेंस में एज वेल एज का इस्तेमाल हो या विद का इस्तेमाल हो, विद का भी हम अगर इस्तेमाल करेंगे तो भी सेंटेंस में जो पहला सब्जेक्ट होगा उसी के हिसाब से हम हेल्पिंग वर्ब या वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। ओके फ्रेंड्स, हम कुछ सेंटेंसेस के द्वारा समझते जाते हैं। सूरज एक खिलाड़ी है, साथ ही साथ उसका भाई भी। Suraj as well as his brother is player. तुम साथ ही साथ तुम्हारे पिताजी भी अच्छे हैं। You as well as your father are good.
राम साथ ही साथ तुम भी अच्छे हो, मतलब हम बात कर रहे हैं राम की कि राम भी अच्छा है और तुम भी अच्छे हो, तो Ram as well as you is good. अब यहाँ पर Ram third person singular number है, इसलिए हमने यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब इज़ का इस्तेमाल किया। यहाँ पर हम सब्जेक्ट जो पहला सब्जेक्ट है वही है राम है, इसलिए हमने इज़ लगाया। यू सेकेंड सब्जेक्ट है तो हम यहाँ पर यू यानी कि सेकेंड सब्जेक्ट के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब या वर्ब का इस्तेमाल नहीं करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम इन्हीं सेंटेंसेस को और लगाकर बोले, यानी कि एंड लगाकर हम बोले तो, तो वहाँ पर ऐसे होगा जैसे सूरज और उसका भाई खिलाड़ी है, Suraj and his brother are players. हमने यहाँ पर आर क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ पर एंड से सेंटेंस जुड़ रहा है, यानी सब्जेक्ट दोनों जुड़ रहे हैं एंड से। जब भी दो सब्जेक्ट एंड से जुड़ रहे हो तो वहाँ पर हमेशा helping verb as a plural number ही इस्तेमाल होगा, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल होगा। ओके फ्रेंड्स, मैं और तुम दोस्त हैं, I and you are friends. अगर हम इसको ऐसे भी बोलते हैं कि तुम और मैं दोस्त हैं, तो you and I are friends. यहाँ पर हम दो है यानी कि एक से ज़्यादा की बात हो रही है, प्लूरल है, इसलिए हम यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब भी प्लूरल का ही इस्तेमाल करेंगे, न कि सिंगुलर का, न कि यू के हिसाब से या आई के हिसाब से। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमेशा बात ध्यान रखने वाली है कि जब भी एज वेल एज से दो सब्जेक्ट जुड़ रहे हैं तो वहाँ पर हेल्पिंग वर्ब या वर्ब का इस्तेमाल हमेशा सब्जेक्ट जो पहला सब्जेक्ट होगा उसके हिसाब से हम हेल्पिंग वर्ब या वर्ब का इस्तेमाल करेंगे। अगर सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट एंड से जुड़ रहे हैं तो वहाँ पर हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल होगा। ओके फ्रेंड्स, और सेंटेंसेस जब विथ से जुड़ा हो तो विथ में भी यही कंडीशन लागू होता है जो एज वेल एज के साथ होता है कि दो सब्जेक्ट्स जब उसमें होते हैं तो पहला सब्जेक्ट के हिसाब से ही हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल होता है। ओके फ्रेंड्स, जैसे शिक्षक अपने विद्यार्थियों के साथ व्यस्त हैं, the teacher with his students is busy. यहाँ पर आप ये मत समझना कि शिक्षक और विद्यार्थी ये सारे मिला के तो बहुत सारे हो गए, तो यहाँ पर आर का इस्तेमाल होना चाहिए था, लेकिन नहीं फ्रेंड्स, ये ग्रामर्स की बात है। अगर हम कन्वर्सेशन में ग्रामर्स का उचित इस्तेमाल नहीं करते हैं तो चलता है क्योंकि वहाँ पर सेंस से समझ लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर ग्रामर्स की बात है। अगर प्रॉपर ग्रामर्स की जानकारी आप रखना चाहते हैं तो ये यही ग्रामर है कि जब भी विथ से दो सब्जेक्ट जुड़ रहे हैं तो पहला जो सब्जेक्ट है उसके हिसाब से ही हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल होता है। जैसे कि the teacher with his students is busy, यहाँ पर the teacher third person singular number है यानी कि एक वचन है, इसलिए इसके हिसाब से हमने इज लगाया।
कैप्टन अपने खिलाड़ियों के साथ दिल्ली जा रहे हैं। Captain with his players is going to Delhi. Captain अपने खिलाड़ियों के साथ दिल्ली जा रहे हैं, यानी कि यहाँ पर लोग तो बहुत सारे हैं लेकिन विथ से जुड़ रहा है दोनों सब्जेक्ट, इसलिए यहाँ पर फर्स्ट सब्जेक्ट कैप्टन के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल हुआ इज। ओके फ्रेंड्स, शर्मा जी अपने बच्चों के साथ खेलते हैं। Sharma ji with his children plays. Okay friends, यहाँ पर Sharma ji third person singular number है, यानी कि एक वचन है और थर्ड पर्सन है, इसलिए इसके हिसाब से हमने प्लेज लिखा। अगर प्लूरल होता तो प्ले होता है, प्लेज नहीं होता है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। ओके, अभी कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। तुम और मैं दोषी हैं। You and I are guilty. हमेशा आप एक बात का ध्यान रखना कि एंड से जब भी दो सब्जेक्ट जुड़ा हो तो वहाँ पर हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही इस्तेमाल होता है। अभी इसी को हम अगर हम साथ ही साथ यानी एज वेल एज से बनाए तो तुम साथ ही साथ मैं दोषी हैं, तो you as well as I are guilty. यहाँ पर भी हम फर्स्ट सब्जेक्ट के हिसाब से हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए आर लग रहा है। राजू साथ ही साथ उसकी बहन भी तेज है। Raju as well as his sister is intelligent. तुम साथ ही साथ तुम्हारे पिताजी भी ईमानदार हैं। You as well as your father are intelligent. वह तेज है साथ ही साथ खिलाड़ी भी है। He is intelligent as well as a player. तुम धनी हो साथ ही साथ ईमानदार भी हो। You are rich as well as honest. तुम मेरे भाई हो साथ ही साथ एक अच्छे दोस्त भी हो। You are my brother as well as a good friend. वो एक टीचर है साथ ही साथ एक अभिनेता भी है। He is a teacher as well as an actor. Okay friends, उम्मीद करता हूँ कि आपको एज वेल एज एंड और विथ का जो फ़र्क है वो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और इनका इस्तेमाल भी किस तरह से करना है और इनका इस्तेमाल करते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है वो भी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ओके फ्रेंड्स, फिर भी अगर कोई कन्फ्यूज़न आपको बाकी रह जाता है तो कमेंट में ज़रूर पूछा कीजिए, हम रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आप english sikhna chahte hain और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुजारिश है आपसे कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप घर बैठे english सीखते रहें। तो अब तक का हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद। अगर आप शुरू से english sikhna chahte hain तो आप हमारे चैनल पर जाइए। हमारे चैनल पर जाने के बाद चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, ऊपर आपको प्लेलिस्ट लिखा नजर आएगा, उस पर आप क्लिक कीजिए। प्लेलिस्ट पर क्लिक करने के बाद सारे प्लेलिस्ट खुल जाएंगे और सबसे जो ऊपर वाला प्लेलिस्ट है english प्रैक्टिस क्लासेस, आप उस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सारे वीडियोज आ जाएंगे और इन सारे वीडियोज़ को आप ऊपर से शुरू करना देखना और एक एक करके देखना।